Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो चलिए इस खूबसूरत sleeves को बनाना स्टार्ट करते हैं, जो कि आप भी इजीली बना सकते हो। तो इसके लंबाई मेजरमेंट करेंगे तो इसके लंबाई ली है चौदह इंच और इसके चौड़ाई है फाइव इंच। अब स्केल को ऐसे ही रखना है और यहाँ पर सीधा सीधा मार्क कर लेनी है। तो जितना हमारा चौड़ा पट्टी है, जितना लंबाई में हम ले ली है, उसकी लंबाई में ही इसको मार्क लगा के तैयार करेंगे। तो हम जितना हमारा स्केल के चौड़ाई है उतना ही चौड़ाई इस मार्क को लगानी है और यहाँ पर अच्छे से मार्क लगानी है। तो देखिए, चलिए फटाफट से इस मार्क लगा के तैयार कर लेते हैं। तो देखिए गाइस, यहाँ पर हम इस मार्क को लगा ली है और यहाँ पर थोड़ी सी मार्जिन छोड़ देंगे, जो कि दोनों साइड ही हमें थोड़ी थोड़ी मार्जिन छोड़ देनी है। इसके बाद यहाँ पर लगाएंगे गोटा पट्टी लेस, जो कि काफ़ी इजीली आपको मार्केट में मिल जाएंगे। आप वहाँ से इस मार्केट लेस को ले सकते हो। तो यहाँ पर हम डबल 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 करके इस लेस को लगाएंगे। तो पहले हम देख लेते हैं और एक लगा के हमारा जो यहाँ पर एक मार्क लगी है, पहले हम यहाँ पर एक लगा के देख लेंगे एक कैसी लग रही है। अगर अच्छी लगी तो हम डबल करके यहाँ पर लेस लगाएंगे। तो इस लेस को हम यहाँ पर डबल कर दी और थोड़ी सी बॉर्डर चौड़, थोड़ी सी बॉर्डर को जो चौड़ाई है वो थोड़ी सी इंक्रीज हो चुकी है और जो काफ़ी अच्छे भी लग रही है। तो ऐसे ही बॉर्डर हमने पूरे लेस में ही तैयार कर लेनी है। तो चलिए फटाफट से इस बॉर्डर को लगा के तैयार कर लेते हैं। तो गाइस, इसे बनाना काफ़ी इजी है, आप सभी ज़रूर ट्राई करें। ये काफ़ी खूबसूरत सा डिज़ाइन बनके तैयार होंगे और आप चाहो तो काफ़ी हेवी ड्रेस में भी इस sleeves को बनवा सकते हो। और आप अगर खुद से स्टिचिंग का काम करते हो तो और भी अच्छी बात है, आप काफ़ी इजीली इसको बना सकते हो। तो देखिए यहाँ पर भी इस गोटा पट्टी लेस लगा के हमने लगभग तैयार कर ली है। तो देखिए अब हमें यहाँ पर कट करेंगे और उल्टा साइड करते हुए इसे जितना हमारा धागा वगैरह है उसको कट करेंगे और इसे दूसरे साइड पलट लेंगे। अब पलटने के बाद यहाँ पर हाफ इंच फोल्ड करेंगे और सीधा सिलाई चला देनी है। तो दोनों साइड ही हमें हाफ इंच फोल्ड करते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ही आपको दूसरे साइड में भी स्टिचिंग कर लेनी है। तो चलिए फटाफट से इसे स्टिचिंग करके रेडी कर लेते हैं।
तो हमने दोनों साइड ही हाफ इंच फोल्ड करते हुए स्टिचिंग कर ली है। अब यहाँ पर लगाएंगे लेस, जो कि आप वो दूसरे डिज़ाइन के भी लेस यहाँ पर लगा सकते हो। तो इसको हम नीचे के साइड रखेंगे और ऊपर के साइड इस पट्टी को रखेंगे और थोड़ा सा नीचे के साइड खींचते हुए इस लेस को अटैच करेंगे, क्योंकि इस लेस में जो है थोड़ी सी कड़वाहट होती है, तो इस लेस को जो मुड़ जाने के संभावना रहती है, तो इसको टान करते हुए आप जब इसको स्टिचिंग करेंगे तो उसको जो लेस है वो काफ़ी इजीली लग जाती है। तो देखिए हमने दोनों साइड ही इस लेस को लगा के तैयार कर ली है। अब ऊपर के वाला हिस्सा तैयार करेंगे। तो हमने स्लीव्स को कटिंग कर ली है। तो चलिए फटाफट से इसको मेजरमेंट कर लेते हैं। तो इसके लंबाई हमने ली है सत्रह इंच और इसको चौड़ाई ली है सेवन पॉइंट फाइव इंच। अब यहाँ से हमें लेनी है फोर पॉइंट फाइव इंच और यहाँ से लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच या फिर सिक्स पॉइंट सिक्स इंच भी ले सकते हो। तो यहाँ पर हम छोटा सा एक कट लगाएंगे, मिडिल पॉइंट में भी एक छोटा सा कट लगाएंगे और इसे वन साइड फोल्ड कर देंगे और यहाँ से छोटी छोटी प्लेटेस उठाते हुए इसे स्टिचिंग करेंगे। तो पहले इसको प्लेटेस उठाना स्टार्ट कर दी है मिडिल पॉइंट से। ऐसे ही आपको भी छोटी छोटी प्लेटेस उठाना और स्टिचिंग करना स्टार्ट कर देनी है। तो यहाँ तक हमारा कट लगी है, तो यहाँ तक ही इस प्लेटेस को डाल लेनी है। तो देखिए गाइस, यहाँ पर हमने एक साइड स्टिचिंग कर ली है। अब सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए दूसरे साइड में भी इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो इन साइड में भी ऐसे ही प्लेटेस को उठा लेनी है और यहाँ पर एक के ऊपर एक रखते हुए इस प्लेटेस को अच्छे से प्रेस करेंगे। फिर से एक प्लेटेस यहाँ पर लगाएंगे। ऐसे करते ही जहाँ तक कट लगी है इसके साइड में ही इस कट तक ही हमें इसको लगा लेनी है। तो चलिए प्रेस करते हुए दोनों साइड ही अच्छे से स्टिचिंग करके रेडी कर लेंगे नीचे के साइड। तो देखिए यहाँ पर इसको स्टिचिंग हमने कर ली है। अब जो ऊपर के साइड है इसे भी अच्छे से प्रेस करेंगे और अच्छे से सेट कर लेंगे। अब सेट करने के बाद यहाँ पर स्टिचिंग भी कर लेनी है। तो ऐसे ही आपको भी सेट कर लेनी है पहले अच्छे से, उसके बाद इसे स्टिचिंग कर लेंगे। अब दूसरे साइड में भी हमें इसे अच्छे से सेट कर लेनी है और यहाँ पर भी इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने स्टिचिंग करके रेडी कर ली है। बची हुई फैब्रिक को हम कट करके निकाल देंगे और अच्छे से इसे फिनिशिंग कर लेंगे। और ऊपर वाला हिस्सा और नीचे वाला हिस्सा दोनों हमने लगभग तैयार कर ली है। तो हमने नीचे वाला हिस्सा रखेंगे, ऊपर वाला जो स्लीव्स है और ऊपर वाला हिस्सा रखेंगे पट्टी को, और हाफ इंच ऊपर के साइड बांटती हुई करते हुए इसे सीधा स्टिचिंग कर लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने यहाँ पर दोनों ही अच्छे से जोड़ के इसे स्टिचिंग कर ली है। बची हुई फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे और यहाँ पर धागा वगैरह कट करके इसे अच्छे से फिनिशिंग कर देंगे। तो अब यहाँ पर हाफ इंच इसे अंदर के साइड फोल्ड करेंगे और यहाँ पर स्टिचिंग कर लेंगे। और यहाँ पर इसे छोटा सा गिट दे देनी है, जो कि टाका लगाने से इसको धागा नहीं खुलती है। तो दूसरे साइड में भी सेम प्रोसेस से इसको भी हम स्टिचिंग कर लेंगे। तो गाइस, अभी तक भी चैनल के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन जरूर से प्रेस करना, जब भी हम नए नए वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो देखिए यहाँ पर इस स्लीव्स को हमने रेडी कर ली है। यहाँ पर लगाएंगे डायमंड स्टोन। आपको यहाँ पर डायमंड स्टोन अगर नहीं मिलती है तो आप धागा या फिर लेस के दुकान में जाएंगे और इसको अगर बोलते हैं तो ये काफ़ी इजीली आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर इस डायमंड स्टोन के लगा लेते हैं और जितना भी हमारा बॉर्डर के मिडिल में जो जगह है उसको इसको मदद से, इस ग्लू के मदद से अच्छे से चिपका लेनी है और दो से तीन ढाई दो से तीन घंटा इसको छोड़ देनी है सूखने के लिए। और काफ़ी अच्छी तरीके से सूखने के बाद ये परफेक्ट अच्छे तरीके से बैठ जाती है। तो देखिए इसके फाइनल लुक कितना सुंदर लगती है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो के लाइक करना, चैनल के अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। Thanks for watching my video. चलिए फिर से मिलते हैं कोई एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।